आज मैं आपको इसको अच्छे से याद कराने वाला हूँ, इतने अच्छे से कि अभी तक आपको यूट्यूब पे कोई भी ऐसी वीडियो नहीं मिलेगी जो आपको डेटा को अच्छे से याद रखा है। यानी युवा शक्ति बिहार की प्रगति में टोटल कितना खर्च की बात की गई है, तो इन सभी चीज़ों को मैं आपको अच्छे से याद कराने वाला हूँ बहुत अच्छे तरीके से। वीडियो को एंड होते हुए यानी आखिरी दो मिनट आपका जो है वो कंप्लीटली याद कर लेना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सभी का online study zone में। तो जैसे कि फ्रेंड्स आप लोगों को पता होगा, अगर आप हमारे साथ स्टार्टिंग से जुड़े होंगे तो आपको ये चीज़ पता होगा कि पिछली बीपीएससी का जो एग्ज़ाम्स होने वाला था, यानी कि जब हुआ था तो उस वक्त भी मैंने आपको ये टॉपिक कराया था बिहार बजट 2022-23, ठीक है। पहले से अगर आप हमारे साथ जुड़े होंगे तो आपको पता होगा, राइट। तो उस वक्त भी हमने कुछ चीज़ों को याद किया था, कुछ डाटा को याद रखा था जो कि एग्ज़ाम्स के पॉइंट ऑफ से पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट था। तो आज मैं आपके साथ फिर से डिस्कशन करने वाला हूँ, क्योंकि आप इसको एक बार फिर से देख लीजिए और आज मैं एक थोड़ा सा अच्छे तरीके से और भी याद कराने की कोशिश करूँगा। डाटा जो भी है इसमें दिया गया उसको भी हम ध्यान में रखेंगे, पूरी कोशिश करेंगे कि आपको वो अभी तुरंत इस वीडियो के एंड होते होते याद हो जाए और काफ़ी अच्छा भी लगने वाला है। तो जस्ट ध्यान से वीडियो को देखिए और अच्छी चीज़ों से समझिए। यहाँ पे मैंने कुछ ट्रिक भी लगा रखा है आपको बताने के लिए, तो अच्छे से समझते हैं। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं कि बिहार बजट जो पेश किया गया था ये इस वक्त यानी कि इस बार का ये पंद्रहवां बजट था, पंद्रहवां बजट था। सबसे पहला प्रश्न आपसे ये पूछा जा सकता है कि कौन सा बजट पेश किया गया, कब पेश किया गया था, तो 28 फरवरी 2022 को ये पेश किया गया था, पंद्रहवां बजट रहा। किसके द्वारा पेश किया गया, तो तारकिशोर प्रसाद जी के द्वारा, जो कि उप मुख्यमंत्री और साथ ही साथ ये आपके वित्त मंत्री भी हो जाते हैं, ठीक है। तारकिशोर प्रसाद जी के द्वारा ये पेश किया गया था, ये चीज़ आपको याद रखना। अब इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये बन जाता है कि इस बजट का पूरा आकार कितना था, इस बजट का पूरा आकार कितना था, तो तेईस छिहत्तर इक्यानवे दशमलव एक नौ। पॉइंट्स के बाद की चीज़ों को आप छोड़ दीजिए, बिल्कुल भी याद नहीं रखना है, बस आपको ये थोड़ा सा याद रखना है कि तेईस छिहत्तर इक्यानवे, तेईस छिहत्तर इक्यानवे इतना ही याद रखिए। ऐसे मत याद रखिए कि दो करोड़ सैंतीस लाख छः सौ इक्यानवे करोड़, ऐसे याद रखिएगा तो ये याद नहीं होने वाला है। बस आप इसको डिजिट के रूप में ही याद रखिए, तेईस छिहत्तर इक्यानवे, तेईस छिहत्तर इक्यानवे। बस अगर पूरा भी याद नहीं हो रहा है ना तो स्टार्टिंग के दो चीज़ों को याद रखिए कि तेईस छिहत्तर, तेईस छिहत्तर से भी ऑप्शंस में काम चल जाएगा, उतना आप कर सकते हैं, ठीक है। तो इतना याद रखिए कि तेईस छिहत्तर इक्यानवे। और पिछली बार का जो बजट था उसमें ये कितना था, कुल आकार कितना था बजट का, तो इक्कीस तिरासी, इक्कीस तिरासी रखा गया था, इक्कीस तिरासी जीरो दो। इस बार तेईस छिहत्तर इक्यानवे, यानी टोटल अंतर की अगर हम बात करते हैं, अगर आपसे अंतर पूछ लिया जाए तो ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ से दो प्रश्न बन जाएगा। अगर आपको थोड़ा सा पेपर को टिपिकल करना हो, थोड़ा सा टफ करना हो, तो ये पूछा जा सकता है कि बताइए कि दो हज़ार बाईस तेईस का जो बजट पेश किया गया उसमें बजट का अंतर कितना रहा पिछले वर्ष की तुलना में। तो कैसे याद रखेंगे, जब तक अंतर हमें अगर पहला वाला और लास्ट वाला यानी पिछले साल वाला और इस बार का याद नहीं रहेगा तो फिर हम इसको नहीं निकाल पाएंगे। तो बस कुछ करना नहीं है, तेईस छिहत्तर उस वक्त का याद रखिए और इक्कीस तिरासी इस यानी कि सॉरी तेईस छिहत्तर इस बार का याद रखिए और इक्कीस तिरासी पिछले साल का है, घटा देंगे दोनों में से तो आपका ये निकल जाता है उन्नीस अड़तीस, उन्नीस अड़तीस, उन्नीस तीन सौ अड़तीस, ये भी याद रख सकते हैं, उन्नीस तीन सौ सॉरी उन्नीस तीन सौ अट्ठासी है, उन्नीस तीन सौ अट्ठासी। तो देखिए यहाँ पे आपको बस दो चीज़ों को याद रखना है, एक तो आपका कुल आकार कितना रहा और साथ ही साथ आपका ये रहा कि उसका अंतर कितना हो गया। अंतर कैसे निकालेंगे जब तक आपका पिछला याद नहीं रहेगा वो, यानी तीनों को याद रखना है। तो यहाँ तक तो कोई समस्या नहीं है। अब सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकता है ये है कि दो हज़ार बाईस तेईस में विकास दर कितना रहने का अनुमान है। पिछले साल की अगर हम बात करते हैं तो उस वक्त 9.8 रखा गया था, लेकिन इस वक्त की बात करते हैं तो 9.7 रखा गया है, 9.7% का अनुमान लगाया गया है कि विकास दर रहा जाएगा। तो ये एकदम आपका वीवीआई बन जाता है, इसे आप अच्छे से याद रखेंगे, राइट। उसके बाद आता है एक और महत्वपूर्ण पॉइंट जो कि एकदम वीवीआई है, राजकोषीय घाटा का अनुमान कितना लगाया गया है। तो राजकोषीय घाटा का जो अनुमान है वो 3.47 लगाया गया। कितना लगाया गया है? 3.47। ये अगर अब तक सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट प्रश्न बन सकता है वो आपका यही है कि राजकोषीय घाटा कितना रहने का अनुमान है, तो 3.47 रहने का अनुमान है, ठीक है। तो इस देखिए क्या होता है, अगर मैं आपको अभी बता दूंगा, अगर आप याद कर भी लेंगे ना तो क्या होता है कि अगर आप रिविजन्स नहीं करेंगे तो इसको भूल जाएंगे। तो आपको करना क्या है कि वीडियो को 2 से 3 दिन के बार बार देखना है, जब तक एग्जाम्स नहीं हो जाता तब तक आपको ये 1-2 बार देखते रहना है, तभी आपके माइंड में ये डाटा सेट होगा, वरना ऑप्शंस देखते ही आप कंफ्यूज करने लगोगे कि यार ये क्या मैंने याद रखा था। तो इसको दूर करने का सबसे अच्छा यही उपाय है कि आप 1 से 2 दिन पर आप रिपीट करते रहो, या फिर आप इसको जब नोट डाउन कर लेंगे तो आप उसको 1 से 2 बार पलट के देख लिया करिए, तभी आपके माइंड में ये डाटा सेट होगा और आप एग्जाम्स में कंफ्यूजन नहीं करेंगे। चलिए उसके बाद बात करते हैं कि पिछले वर्ष की तुलना में बिहार की अर्थव्यवस्था में कितनी वृद्धि रही, जो कि 2.5% की वृद्धि रही। बहुत अच्छी बात है, 2.5% की वृद्धि रही, ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। पिछले वर्ष की तुलना में बिहार की अर्थव्यवस्था में कितना वृद्धि रहा, 2.5% की वृद्धि रहा। तो देखिए यहाँ पे जो भी चीज़ आपको बताई गई अब तक आपको सब चीज़ अच्छे से याद होना चाहिए, ठीक है। कुल आकार कितना रहा, बजट का कुल आकार तेईस छिहत्तर इक्यानवे, पिछले बार कितना रहा था, पिछले वर्ष था तेईस अस्सी था, ठीक है, तेईस अस्सी था ना, सॉरी इक्कीस तिरासी था, इक्कीस तिरासी था, इक्कीस तिरासी जीरो दो, बाद का दो डिजिट छोड़ दीजिए, स्टार्टिंग के ही दो याद रखिए, अगर याद हो जाता है तो अच्छी बात है। तेईस छिहत्तर इक्यानवे ये याद है। उसके बाद इक्कीस तिरासी जीरो दो, अंतर कितना रहा, उन्नीस तीन सौ अट्ठासी का अंतर रहा। अब यहाँ पे बात करते हैं कि बाईस तेईस में विकास दर कितना रहा, विकास दर नौ दशमलव सात की बात की गई है और राजकोषीय घाटा तीन दशमलव चार सात की बात की गई, तीन दशमलव चार सात प्रतिशत की बात की गई है। पिछले वर्ष की तुलना में बिहार की अर्थव्यवस्था में वृद्धि कितनी रही, ढाई प्रतिशत की वृद्धि रही। अब देखिए कुल व्यय जो आकार है वही आपका कुल व्यय भी है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, यानी कुल आकार का मतलब ही है कि कुल व्यय कितना है। तो कुल व्यय आपका तेईस छिहत्तर इक्यानवे, और यहाँ पे प्राप्ति देख लीजिए, बस कुछ भी इसमें भी चेंज नहीं करना, तेईस छिहत्तर जहाँ था वहाँ पे अठहत्तर कर देना, तेईस छिहत्तर इक्यानवे। यहाँ अगर आपने याद कर लिया तो प्राप्ति आपका वही है कि तेईस अठहत्तर इक्यानवे हो जाएगा। पॉइंट्स के बाद वाले की बात छोड़ दीजिए। और जीडीपी ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रहेगा, इस डेटा को याद रखिएगा, चौहत्तर तिरपन दस, चौहत्तर तिरपन दस, सात चार पाँच तीन एक जीरो, चौहत्तर तिरपन दस, इसमें कुछ लग नहीं रहा है तो बस इसको याद रखने की कोशिश करिए, चौहत्तर तिरपन, चौहत्तर तिरपन, ठीक है, चौहत्तर तिरपन ये याद रख लीजिए, बस काम खत्म। तो देखिए जो भी यहाँ पे बात की गई है पैसे की वो सभी करोड़ में है, तो आप थोड़ा सा इसको याद रख लीजिएगा, करोड़ में ही रहता है, ऐसे इसमें ज़्यादा कुछ दिक्कत है नहीं। तो एक बार फिर से रिपीट कर ले, ध्यान दीजिएगा। अगर हम बात करें कि कुल बजट का आकार कितना था, तो बजट का आकार था आपका तेईस छिहत्तर इक्यानवे, तेईस छिहत्तर इक्यानवे। और अगर हम बात करें पिछले वर्ष कितना रहा था, पिछले वर्ष रहा था आपका इक्कीस तिरासी, इक्कीस तिरासी, ये भी याद रखिएगा, ठीक है ना, इक्कीस तिरासी बिल्कुल सही, इक्कीस तिरासी। और अगर हम बात करें कि कितना अंतर रहा, तो अगर उस पर में से बड़े वाले में छोटे वाले को घटा देंगे तो निकल जाएगा, जो कि उन्नीस तीन सौ अट्ठासी का अंतर रहा, ठीक है। अगर पूछा जाए कि बताइए कि जीडीपी में जीडीपी कितना रहा, तो जीडीपी कितना बताएंगे आप, तो जीडीपी वाला डाटा हमने यहाँ पे जस्ट देखा था कि चौहत्तर तिरपन दस, चौहत्तर तिरपन ये याद रखना है। और अगर राजकोषीय घाटा की बात करें तो कितना होगा, राजकोषीय घाटा आप याद रखिएगा कि तीन दशमलव चार सात राजकोषीय घाटा बताया गया। उसके बाद विकास दर कितने रहने की बात की गई है, नौ दशमलव सात। तो ये आपको याद रखना है किसी भी तरह से, इतना बस याद रखिए, बजट में ज़्यादा कुछ करना नहीं है, एग्जाम्स के लिए इतना इंपॉर्टेंट है, इतना याद रखिए, ठीक है। अब बात करते हैं एक और चीज़ इसमें है, जो कि इस बार का जो बजट है बाईस तेईस का, इसके छः सूत्र थे। डायरेक्ट पूछा जाएगा कि 2022-23 के टोटल कितने सूत्र थे, कितने सूत्रों पर पेश किया गया था, तो छः सूत्र थे। और ये छः सूत्र कौन-कौन से, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्वास्थ्य, शिक्षा, उद्योग और उद्योग में निवेश, कृषि और आधारभूत संरचना के साथ साथ कल्याण, ठीक है। तो इन छः चीज़ों को याद रखना है और इसमें जितने भी पैसे लगाए गए हैं वो भी आपको याद रखना है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि देखिए इन छः चीज़ों को याद कैसे रखेंगे। एक्चुअली याद रखने का मेन पर्पस जो ये है कि एग्जाम्स में डायरेक्ट पूछा आपसे ये जा सकता है कि निम्नलिखित में से कौन सा छः सूत्रों के अंतर्गत नहीं आता है, ठीक है, छः सूत्रों का छः सूत्रों के अंतर्गत नहीं आता है, या फिर निम्नलिखित में से कौन कौन से छः सूत्रों के अंतर्गत है। तो आपको याद रहेगा ये छः तभी तो कर पाएंगे। तो इसको याद रखने के लिए एक छोटा सा तरीका मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है, आप इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा तो ये अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए कहने का मेरा मतलब ये है कि अगर स्वास्थ्य ठीक रहेगा तो स्वास्थ्य ठीक रहेगा तो हम लोग, अगर हम लोग फिट रहेंगे तो शिक्षा पे थोड़ा सा अच्छे से ध्यान देंगे, ठीक है। अगर हम अनहेल्दी रहेंगे तो पढ़ाई में मन नहीं लगेगा, शिक्षा पे ध्यान नहीं दे सकते। यानी कि स्वास्थ्य ठीक रहेगा तो शिक्षा पे ध्यान देंगे, और जब आप अच्छे से शिक्षा पे ध्यान देंगे तो आपका जो उद्योग होगा, आप जो तरक्की करेंगे उद्योग में अच्छे तरीके से तरक्की करेंगे। तो यहाँ पे आप देखिए स्वास्थ्य ठीक रहेगा तो फिर शिक्षा पे अच्छे से ध्यान दिया जाएगा। जब शिक्षा पे अच्छे से ध्यान देंगे तो आपका उद्योग अच्छे से हो जाएगा। जब उद्योग में आप अच्छे से तरक्की कर लेंगे तो फिर कृषि की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी, यानी कि खेत खलिहान की तरफ आप ज़्यादातर नहीं जाएंगे। ठीक है, जैसे कि अगर मान लीजिए कि अगर हम हमारे जो फैमिली है, अगर मान लीजिए कि हमारे जो पापा हैं वो अगर कृषि है, किसान है, खेत में काम करते हैं, तो अगर हम मेरा स्वास्थ्य ठीक है, शिक्षा पर अगर मैं फोकस करता हूँ तो मैं उद्योग में चला जाऊँगा, इंडस्ट्रीज फैक्ट्री में वगैरह वगैरह में चला जाऊँगा। तो फिर मैं अपने पापा के जो काम है कृषि पे, पापा भी तो यही चाहेंगे ना कि मेरा बेटा जो मैं जो कर रहा हूँ वो ना करे, कृषि में हाथ ना बटाए, वो अपना अपने पैरों पे खड़ा होकर कुछ अच्छा कर पाए। तो हम भी तो यही चाहेंगे ना कि अगर स्वास्थ्य ठीक है तो शिक्षा पे ध्यान दे, शिक्षा अगर ध्यान देंगे तो उद्योग में लग जाएंगे, तो उद्योग में लग जाएंगे तो फिर कृषि की ज़रूरत हमें नहीं पड़ेगी, खेती करनी नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर आपका देखिए उद्योग में आप लग जाएंगे तो कृषि आपको ज़रूरत नहीं होगी। जब कृषि की ज़रूरत नहीं होगी तो फिर यहाँ पे आप उद्योग में से अच्छे खासे पैसे कमाएंगे, तो फिर आपका जो बेसिक आधार संरचना, आधारभूत संरचना है, वो बेसिक स्ट्रक्चर आपका जो होगा वो मजबूत हो जाएगा। ठीक है, आधार आपका मजबूत हो जाएगा और उसके बाद जब आधार मजबूत हो जाएगा तो आपके परिवार का कल्याण होगा, परिवार का कल्याण होगा, आपकी फैमिली का कल्याण होगा। तो इस तरह से आपने यहाँ पे चीज़ों को नोटिस किया। मैंने क्या क्या बताया, स्वास्थ्य बताया, शिक्षा बताया। स्वास्थ्य ठीक रहेगा तो शिक्षा पर ध्यान देंगे, जिससे क्या होगा कि उद्योग, उद्योग अच्छा रहेगा। उसके बाद फिर कृषि नहीं करना पड़ेगा, कृषि नहीं करना पड़ेगा। तो इससे क्या होगा कि आधार जो होगा हमारा, आधारभूत जो संरचना है वो मजबूत रहेगा, और इससे क्या होगा कि परिवार का, यानी कि परिवार का कल्याण आपका होगा। कल्याण यहाँ पे ध्यान रखना है, कल्याण, ठीक है, कल्याण आपका हो जाएगा। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट बन जाता है। ठीक है, तो आपने यहाँ पे चीज़ों को देखा कि स्वास्थ्य, शिक्षा, उद्योग, कृषि, आधारभूत संरचना और कल्याण, यही छह आपके सूत्र थे इस 2022-23 के बजट में। तो I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा। अब इतना ही याद नहीं रखना, अब आपको ये याद रखना है कि स्वास्थ्य पर कितना खर्च किया गया, शिक्षा पर कितना है, उद्योग पर कितना है, कृषि में क्या है, तो इन सभी डेटा को भी याद रखना है। तो ये देखिए, ये डेटा हमें याद हुआ है, लगभग हम ये याद कोशिश किया कि याद कर लें, तो मैं अभी आपको बताऊंगा कैसे याद रखना है। देखिए, अगर आप इस डेटा को थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो आपको, आपको भी अच्छे तरीके से याद हो जाएगा। इसमें क्या था, सोलह एक सौ चौंतीस, बस इसमें मैंने पॉइंट के बाद कोई याद नहीं रखा है। सोलह एक सौ चौंतीस ये बस याद रखा है, सोलह एक सौ चौंतीस। अगर हम शिक्षा की बात करें तो शिक्षा को याद रखना बहुत ही सिंपल है, तीन नौ एक नौ एक, ठीक है, तीन नौ एक नौ एक, देख सकते हैं रिपीट हो रहा है, तो ये आपका याद हो जाएगा। उसके बाद बात करें उद्योग, और उद्योग में जो निवेश किया गया इसी से मिलता जुलता है आपका। देखिए सोलह तैंतालीस है, बस सोलह तैंतालीस, वहाँ पे देखिए सोलह एक सौ चौंतीस था तो बस पलट दिया गया, बीच में का एक हटा करके सोलह तैंतालीस कर दिया गया, ठीक है। कृषि की अगर हम बात करें तो, तो कृषि में आपका सतहत्तर बारह, सतहत्तर बारह पॉइंट वाली चीज़ों को मैं नहीं याद रखा हूँ, तो वैसे भी ज़रूरत नहीं है, ऑप्शंस में अगर आप मिलेगा तो आप ऐसे भी इसको हटा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और आधारभूत संरचना की अगर हम बात करते हैं तो इसमें क्या था, इसमें आपका है उनतीस सात सौ उनचास। तो यहाँ पे मैं कैसे याद रखा है, उनतीस यानी कि नौ आ रहा है तो लास्ट में भी नौ आएगा। इस थोड़ा सा जब आप डेटा को अच्छे से देखेंगे ना तो वो आपके माइंड में सेट हो जाएगा। उनतीस सात सौ उनचास, उनतीस सात सौ उनचास। और कल्याण की बात करें तो, तो इसमें क्या है, एक दो तीन सात पाँच, इस तरह से एक दो तीन सात पाँच, बस देख सकते हैं। एक बार हम डेटा को देख लेते हैं, क्या कोई इसमें दिक्कत तो नहीं है ना, सब चीज़ अच्छे से क्लियर है। ठीक है, ठीक है, बिल्कुल सही। चलिए सब चीज़ ठीक है, जो भी मैंने डेटा याद रखा है वो सब बिल्कुल सही है। और पॉइंट की बात करें तो पॉइंट आप किसी भी बुक से देख लीजिएगा, पॉइंट से मैंने ऐसे भी याद नहीं रखा है तो ज़रूरत भी नहीं है। अब यहाँ पे देखिए ध्यान रखिएगा कि स्वास्थ्य में अगर हम बात करें कितना इसमें है तो सोलह, यानी कि आप वैसे भी याद ही मत रखिए कि एक करोड़ इस तरह से याद भी नहीं रखना, ठीक है, उस तरह से याद नहीं रखना कि एक करोड़ छः हज़ार इस तरह से नहीं याद रखना। ध्यान रखिएगा यहाँ पे अगर हम स्वास्थ्य की बात करते हैं तो सोलह एक सौ चौंतीस करोड़, सोलह एक सौ चौंतीस करोड़। उसी तरह से यहाँ पे देखिए कितना है, उनचालीस एक सौ इक्यानवे, यानी कि तीन नौ एक नौ नौ, इस तरह से तीन नौ एक नौ एक, ये बस याद रख लीजिए। उद्योग और उद्योग में निवेश के कितना है तो ये इसी का मिलता जुलता आपका लेटर है, ये ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे ये प्रश्न पूछा जा सकता है फ्रेंड्स कि सबसे ज़्यादा कहाँ पे, यानी छः सूत्रों में सबसे ज़्यादा किसमें जो कि खर्च करने की बात की गई थी, तो सबसे ज़्यादा आप यहाँ पे देख सकते हैं ये है आपका सबसे ज़्यादा, ठीक है, सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा शिक्षा पर। और सबसे कम कहाँ पे है, सबसे कम हम यहाँ पे देख रहे हैं, सबसे कम हमारा उद्योग में देखने को मिल रहा है, सबसे कम, सबसे कम, राइट। तो आई होप कि फ्रेंड्स आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे किस तरह से हमने याद रखा। अब हम इसके आगे एक और चीज़ आपको समझाने वाले हैं, जैसे कि सात निश्चय योजना, ठीक है, क्योंकि पिछली बार भी पेपर में पूछा गया छाछठवीं में कि आपका सात निश्चय योजना निम्नलिखित में से कौन सी नहीं है, यानी कि निश्चय योजना में नहीं था। अब इस बार तो सात निश्चय योजना का सात निश्चय 2.0 भी लॉन्च किया गया, तो उसी चीज़ों को मैं आपको याद रखने की कोशिश कराऊंगा कि कैसे आपको याद रखना है। तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं होगा, तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। अब चलिए बढ़ते हैं इसके नेक्स्ट स्लाइड में। तो ये चीज़ आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है और इसको बार बार आप दो से तीन दिन पे रिपीट कर लीजिएगा, तभी आपके माइंड में ये सेट होगा। सोलह एक सौ चौंतीस, उसके बाद अगर हम बात करें शिक्षा पे, तो शिक्षा पे आपका तीन नौ एक नौ एक ये है। उसके बाद आता है हमारा थर्ड नंबर, थर्ड नंबर पे उद्योग। और ये क्रम भी याद रखिएगा तो और अच्छे से याद हो जाएगा। क्रम याद रखने के लिए ये याद रख लीजिए, बहुत जो, बहुत, जो कि बहुत ही सिंपल सा है। उद्योग में कितना है, उद्योग में आपका जो पहले वाला था सोलह एक सौ चौंतीस, उसी को पलट दिया गया, सोलह तैंतालीस कर दिया गया। उसके बाद आता है कृषि, कृषि में क्या है सतहत्तर बारह, कृषि में सतहत्तर बारह। उसके बाद हमारा आता है क्या, कृषि के बाद आता है उसके बाद है आपका ये जो कि आधारभूत संरचना, आधारभूत संरचना में उनतीस सात सौ उनचास और लास्ट पॉइंट हमारा बनता है कल्याण। तो कल्याण एक दो तीन से स्टार्ट होता है, एक दो तीन सात पाँच, एक दो तीन सात पाँच। तो बस बहुत ही सिंपल सा है, एक बार अच्छे से देखेंगे तो ये याद हो जाएगा। क्लियर। अब चलिए इसके नेक्स्ट स्लाइड पे हम बढ़ते हैं, जिसमें आपको मैं बताने वाला हूँ निश्चय योजना 2.0 के बारे में। अब देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट जो पॉइंट हमारा बनता है कि सात निश्चय 2.0 के बारे में बात करने वाले हैं। पिछली बार आपका ये जो कि शुरू किया गया था और प्रश्न भी पूछा जा रहा था, यहाँ पे पूछा भी गया था कि निम्नलिखित में से कौन से सात निश्चय योजना के अंतर्गत नहीं आता है। तो आगे आने वाले एग्जाम्स में भी पूछे जाने की चांसेस पूरी पूरी बनती है। तो हमारा ये कर्तव्य बनता है कि हम आपको अच्छे तरीके से इसके बारे में बताएं और याद करें। तो आज मैं आपको इसको अच्छे से याद कराने वाला हूँ, इतने अच्छे से कि अभी तक आपको यूट्यूब पे कोई भी ऐसी वीडियो नहीं मिलेगी जो आपको डेटा को अच्छे से याद रखा है। यानी युवा शक्ति बिहार की प्रगति में टोटल कितना खर्च की बात की गई है, तो इन सभी चीज़ों को मैं आपको अच्छे से याद कराने वाला हूँ बहुत अच्छे तरीके से। वीडियो को एंड होते हुए यानी आखिरी दो मिनट आपका जो है वो कंप्लीटली याद कर लेना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसमें आपका जो डेटा है वो याद रखने की ज़रूरत नहीं है, बस आप ये याद रख लीजिए कि कौन कौन सी योजनाएं थी सात निश्चय में कि आपको अगर ऑप्शंस में देखने को मिले, वैसे तो पूछा जाएगा ये, लेकिन इसमें से आपको ये देखने के बाद तुरंत पता चल जाना चाहिए कि सात निश्चय का था और ये सात निश्चय 2.0 का था। ठीक है, तो चलिए हम यहाँ पे बात करते हैं। आर्थिक हल युवाओं को बल ये था, आरक्षित आरक्षित रोजगार महिलाओं का अधिकार, उसके बाद है हर घर बिजली लगातार, हर घर नल जल, हर घर पक्की नाली गली, शौचालय निर्माण, महिलाओं का सम्मान, अवसर बढ़े आगे बढ़े। ये था आपका सात निश्चय के अंतर्गत। अब इसके बाद हम बात करेंगे सात निश्चय 2.0 के बारे में, जिसमें हम देखेंगे फ्रेंड्स कि युवा शक्ति में टोटल कितना खर्च है। जैसे पहले बात मैं आपको बता दूं कि अगर ये सात निश्चय की बात करता है तो टोटल इसमें जो अगर इन सभी सात चीज़ों के बारे में बात करें तो इसमें टोटल कितना खर्च की बात की गई है, पाँच हज़ार करोड़ रुपए। ठीक है, पाँच हज़ार करोड़ रुपए की टोटल खर्च की बात की गई है, जिसमें से युवा शक्ति बिहार की प्रगति के लिए कितना है, मैं आपको सबसे पहले लिख देता हूं डेटा, उसके बाद मैं आपको याद भी कराने की बताऊंगा कैसे याद रखना है। तो युवा शक्ति बिहार की प्रगति में ग्यारह तिरपन, ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद आता है सशक्त महिला सक्षम महिला। सशक्त महिला सक्षम महिला को कैसे याद रखना है, देखिए मैं आपको याद कराते चलता हूँ, चलो याद कराते चलता हूँ, लिखते चलता हूँ। युवा शक्ति बिहार की प्रगति, यानी जितने भी युवा लोग हैं उनसे जो चंदा लेना है वो कितना लेना है, ग्यारह सौ तिरपन रुपये, यानी ग्यारह सौ पचास रुपये, ग्यारह सौ इक्यावन रुपये, ये याद रखिएगा, ग्यारह सौ तिरपन आप आसानी से कर सकते हैं। जितने भी बिहार के युवा हैं उनसे कितना चंदा लेना है, तो चंदा लेना है ग्यारह सौ तिरपन रुपये का, यानी ग्यारह सौ इक्यावन रुपये का चंदा लेना है। ठीक है, सशक्त महिला सक्षम महिला, इनकी अगर हम बात करते हैं तो इनके लिए कितना है, अगर कोई भी महिला, जैसे कि गवर्नमेंट स्कूल में जब क्या होता था, जब छोटी बच्चियां होती थी तो उनको स्कूल ड्रेस के लिए नौ सौ रुपये मिलते थे। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको याद रखेंगे, सशक्त जो महिलाएं हैं, सक्षम जो महिला हैं, इनको नौ सौ रुपये। ठीक है, एक्चुअली इस करोड़ की बात की जा रही है, इन पे इतना खर्च किए जाने की बात की गई है, ग्यारह सौ तिरपन करोड़, नौ सौ करोड़ सशक्त महिला, सक्षम महिला में नौ सौ करोड़। तो मैं आपको बस नौ सौ लेकर के चलता हूँ ताकि आपको याद हो जाए, याद करना है मेन, ठीक है। उसके बाद आता है कि हर खेत तक सिंचाई का पानी। अब देखिए कोई किसान है, अब आपको पता होगा किसान, आप तो बिहार के ही हैं तो किसान आपको पता होगा कैसे, हाँ, अब अगर हमें खेतों में ट्रैक्टर को लाना होता है या फिर मोटर वगैरह का जो पानी है दूसरे के मोटर से अगर हमें लाना होता है अपने खेत में, तो उसको कुछ ना कुछ पैसे देने पड़ते हैं, ठीक है, पटवन के लिए पैसे देना पड़ता है। तो हम यहाँ पे क्या रखेंगे कि हर खेत तक सिंचाई का पानी अगर आपको खेत तक अपने जाना है तो कितना देना पड़ेगा, कितना देना पड़ेगा सिंचाई के लिए, पानी के लिए कितना देना पड़ेगा, तो आप बस ये याद रख लीजिए छः सौ, आठ सौ सैंतालीस, आठ सौ सैंतालीस, सौ, सौ साठ, छः सौ, सैंतालीस, पाँच सौ पचास, सौ पचास, पाँच सौ, कितना देना पड़ेगा, तो हम यहाँ पे याद रखेंगे जो कि हर खेत सिंचाई का पानी के लिए हमें छः सौ रुपये आपको देना पड़ेगा। छः सौ रुपये दीजिएगा तो आपको खेत तक पानी हम पहुँचा देंगे। छः सौ रुपये, छः सौ करोड़, ये याद रखेंगे। साफ गांव समृद्ध गांव, साफ गांव समृद्ध गांव, यानी अगर आठ सौ सैंतालीस रुपये अगर आप देते हैं तो पूरे गांव की सफाई अगर हम लोग कर देंगे। आठ सौ सैंतालीस रुपये अगर आप देते हैं, आठ सौ सैंतालीस मतलब आठ सौ सैंतालीस करोड़, साफ गांव समृद्ध गांव के लिए आठ सौ सैंतालीस करोड़। तो ये ध्यान रखिए, अगर आपको आठ सौ सैंतालीस रुपये दिया जाएगा, दिया जाएगा, देंगे तो हम पूरे गांव की सफाई अच्छे तरीके से हमारी टीम के द्वारा की जाएगी। इस तरह से बात की जाती है कि अगर साफ गांव समृद्ध गांव कराना है, साफ गांव कराना है तो आठ सौ सैंतालीस रुपया आपको लगेगा। उसके बाद क्या है कि साफ शहर विकसित शहर, साफ शहर विकसित शहर के लिए बस कुछ नहीं, पाँच सौ पचपन, पाँच सौ पचपन नहीं, पाँच सौ पचास, ठीक है, पाँच सौ पचास, ठीक है, पाँच सौ पचास, पाँच सौ पचास रुपया में पूरा शहर को साफ किया जा रहा है, जबकि गांव को साफ करना में थोड़ा सा मुश्किल होता है। गांव को साफ़ करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, इसलिए थोड़ा सा पैसा ज़्यादा है आठ सौ सैंतालीस रुपया, और शहर शहर को साफ़ करना थोड़ा सा कम मुश्किल है, तो यहाँ पे पाँच सौ पचास रुपया। उसके बाद अगर हम बात करें सुलभ संपर्कता, सुलभ संपर्कता में टोटल कितना है, सुलभ संपर्कता में आप याद रखिएगा चार सौ पचास करोड़। कितना, चार सौ पचास करोड़। चार सौ पचास रुपये अगर आप जमा कर देते हैं तो आपको जहाँ भी जाना है हम वहाँ पर आपको बहुत अच्छे तरीके से सुलभ यानी कि संपर्कता कराएंगे, सुलभ परिवहन के द्वारा आपको अच्छे तरीके से पहुँचाया जाएगा चार सौ पचास रुपये में, ठीक है। सबके लिए अतिरिक्त सुविधा, सबके लिए अतिरिक्त सुविधा के लिए बस पाँच सौ रुपया। अगर हम कहीं जाते हैं, जैसे अगर हम पटना गए या फिर कहीं और गए, बनारस गए, तो बस आप पाँच सौ रुपया दीजिए और किसी भी रूम में हम जाते हैं, होटल वगैरह लॉज में जाते हैं, तो पाँच सौ रुपया दीजिए और आपको सारी जो कि स्वास्थ्य सुविधाएं यानी कि पूरी सुविधाएं आपको मिल जाती हैं, रूम से लेकर के बेड तक सब चीज़ आपको अच्छे तरीके से दिया जाता है। तो यहाँ से आपको बस ये याद रखना है फ्रेंड्स, कैसे कैसे हम लोग ने जो चीज़ मैं आपको बताया उस चीज़ों को ध्यान रखिए कि युवा शक्ति बिहार की प्रगति, युवा जितने भी होंगे उनको कितना चंदा देना है, ग्यारह सौ इक्यावन रुपये यानी ग्यारह सौ तिरपन रुपये का चंदा देना है। सशक्त महिला, सक्षम महिला, जो सक्षम और सशक्त जो महिलाएं होंगी उनको बस नौ सौ रुपये का मिलेगा, यानी कि जो स्कूल में कैसे होता था ड्रेस के लिए नौ सौ रुपये मिलता था, उस तरह से सशक्त जो महिलाएं होंगी, सक्षम महिलाएं होंगी, उनको नौ सौ रुपये मिलेंगे। सिंचाई का पानी अगर आपको खेत तक पहुंचाना है तो छः सौ रुपये देना पड़ेगा, यानी कि मोटर का जो चार्ज रखा गया वो छः सौ रुपये रखा गया आपके खेतों तक पानी पहुंचाने का। साफ गांव समृद्ध गांव, अगर गांव को साफ करवाना है तो बस आठ सौ सैंतालीस रुपये पे करिए, अगर शहर को साफ कराना है तो पाँच सौ पचास रुपये लगेगा। और सुलभ संपर्कता, कहीं भी आपको जाना है आना है तो परि, अच्छे परिवहन के लिए, सुलभ संपर्कता के लिए बस चार सौ पचास रुपये आपको लगेगा, चार सौ पचास रुपया। सबके लिए अतिरिक्त सुविधा, स्वास्थ्य सुविधा, वो आपको पाँच सौ रुपया। इन सभी की अगर हम बात करते हैं तो यही आपका टोटल मिलाकर के हो जाता है पाँच सौ करोड़, ठीक है, सॉरी पाँच हज़ार करोड़। एक्चुअली ये मैंने जो डेटा बताया आपको पॉइंट में नहीं, पॉइंट में है, लेकिन मैंने आपको बस एग्जैक्ट रखा है, जैसे ग्यारह सौ तिरपन पॉइंट समथिंग है, मैं देख लेता हूँ कितना है, ग्यारह सौ तिरपन पॉइंट। चलिए एक्चुअली मैंने लिखा भी नहीं है, मैंने कहीं इसको लिखा भी नहीं है, बस मैंने याद रखने के लिए यही याद किया है कि ग्यारह सौ तिरपन, नौ सौ, छः सौ और ये आपका आठ सौ सैंतालीस, पाँच सौ पचास, चार सौ पचास और ये लास्ट वाला जो है उसके लिए पाँच सौ रुपये। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आप इस तरह से याद रखेंगे तो आप भूलेंगे भी नहीं और अच्छे से आपको याद भी रहेगा। और रही बात पेपर में, तो जो चीज़ें मैंने आपको बताया अगर आप उतना याद रख लेते हो ना तो कोई दिक्कत नहीं होगी, आप आसानी से ऑप्शंस को कर सकते हो। लेकिन अगर आप डायरेक्ट डेटा को याद रखेंगे कि युवा शक्ति बिहार की प्रगति के लिए ग्यारह सौ तिरपन करोड़ पॉइंट समथिंग समथिंग, तो वो याद रहे रहेगा। हो सकता है कि रट कर आप याद करो लेकिन बहुत जल्द भूल जाएंगे। लेकिन इस तरह से अगर जो मैंने आपको याद रखा है कि युवा शक्ति जो होंगे यानी युवा जो भी होंगे उनको कितना चंदा देना है, तो ग्यारह सौ तिरपन रुपये का चंदा देना है। इस तरह से याद रखिए और देखिए कितना मज़ा आएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, कुछ क्वेश्चंस हैं हमारे पास जो कि आप मैं आपके सामने रखता हूं और आप खुद से कोशिश करिएगा करने की, ठीक है। तो चलिए मैं आपको बताता हूं क्वेश्चंस क्या है, कैसे आपको करना है और देखिए कितना आपको मज़ा आने वाला है। खुद को आपको लगा कि हाँ यार चलिए मैंने कुछ नया सीख लिया। कुछ क्वेश्चंस है मेरे पास, चलिए देखिए। सबसे पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे दिख रहा होगा, क्या कह रहा है कि बिहार बजट 2022-23 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा सात निश्चय योजना टू का हिस्सा नहीं है। सात निश्चय योजना जो कि निश्चय योजना का टू का हिस्सा नहीं है। तो देखिए ऑप्शंस क्या कह रहे हैं, हर घर नल हिस्सा है, सॉरी पूछा गया हिस्सा है, तो हर घर नल का जल ये आपका सात निश्चय में था। सुलभ संपर्कता के लिए चार सौ पचास रुपये यहाँ पे भी आप देख रहे हैं, तो ये आपका हो गया। उसके बाद शौचालय निर्माण, घर का सम्मान, यानी घर का सम्मान यहाँ पे महिलाओं का सम्मान लिखा गया था, एक्चुअली यही था ना, आ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे महिलाओं का सम्मान, घर का सम्मान लिखा गया। और उसके बाद अवसर बढ़े आगे बढ़े, तो यहाँ पे हमने देखा कि सिर्फ और सिर्फ एक ही है सुलभ संपर्कता चार, जो कि 450 करोड़, तो ऑप्शन हम यहाँ पे बी को टिक करके आगे बढ़ सकते हैं। उसके बाद अगर आपसे क्वेश्चंस पूछे कि वित्तीय वर्ष 2022-23 के तहत बिहार सरकार द्वारा चलाए जा रहे युवा शक्ति कार्यक्रम के लिए कितने करोड़ रुपए हैं, युवा शक्ति यानी युवा को कितना रुपए चंदा देना है, ग्यारह सौ तिरपन करोड़। तो यहाँ पे ऑप्शन देख लीजिए, ऑप्शन आपका डी में दिख रहा है ग्यारह सौ तिरपन पॉइंट फाइव थ्री करोड़, ऑप्शन डी को टिक कर सकते हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि बिहार बजट 2022-23 के अनुसार राजकोषीय घाटा यानी कि जी डी पी एस के कितने प्रतिशत होने का अनुमान है। तो कितना बताया गया था जी डी पी एस आपका जो होने का राजकोषीय घाटा कितना, 3.47 प्रतिशत, 3.47 यहाँ पे ऑप्शन डी में देख सकते हैं। ठीक है, जबकि हमने विकास दर कितना बताया था 9.7 प्रतिशत, वो भी याद रखिएगा। उसके बाद क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बनता है कि सात निश्चय योजना टू के तहत बिहार में सुगम आवागमन, यानी सुगम आवागमन का मतलब क्या हुआ, ये आपका सुलभ संपर्कता, यही बात कही जा रही है, प्रदान करने के लिए नई सड़कों के निर्माण के लिए निम्नलिखित में से कितनी राशि आवंटित की गई है। तो क्या बताया था कि 450 करोड़, सॉरी 450 रुपये अगर आप दे देते हो तो आपको जहाँ भी जाना है अच्छे तरीके से हम सुलभ संपर्कता प्रोवाइड कराएंगे, यानी कि जो कि सुगम आवागमन आपको प्रोवाइड प्रोवाइड कराया जाएगा। 450 बस याद रखिए। उसके बाद क्या कह रहा है, उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि बिहार बजट 2022-23 में शामिल सात निश्चय योजना टू के तहत निम्नलिखित में से कौन सी प्रमुख योजना नहीं है। नहीं है यानी हर खेत तक सिंचाई का पानी के लिए 600 आपको देना पड़ेगा तो खेत में पानी पहुंच जाएगा। सबसे सबके लिए अतिरिक्त स्वास्थ्य सुविधा यानी कि पाँच सौ रुपया दीजिए तो ये भी आपका इसी के अंतर्गत आता है। सुलभ संपर्कता तो हो ही गया, और लास्ट में आपका हर घर बिजली जो कि आपका सात निश्चय के अंतर्गत था। ठीक है फ्रेंड्स, तो आई होप कि देखिए ये सभी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। इसी तरह के प्रश्न आपके पेपर में भी देखने को मिलेगा। तो आशा करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि शेयरिंग इज़ केयरिंग. ठीक है, तो शेयर जितना ज़्यादा करेंगे उतना ज़्यादा बच्चे हमारे साथ जुड़ेंगे और हमें भी प्रॉफिट होगा। तो हम भी यही चाहेंगे कि आप लोग वीडियो को शेयर करें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं फ्रेंड्स कि आज आपका है चौदह अगस्त, तो हमारे सभी कोर्सेज पे काफ़ी अच्छी डिस्काउंट चल रही है। अगर आप सड़सठवीं बीपीएससी का कोर्स नहीं लिए हैं तो आप जा करके वहाँ पे ले सकते हैं। वहाँ पे सारी स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड कराई गई है और बहुत जल्द आपको वहाँ पे टेस्ट सीरीज़ भी प्रोवाइड कराने जाने हैं, प्रोवाइड कराने वाले हैं हम लोग। तो कहीं ना कहीं आपके लिए फुल पैकेज रहने वाला है। तो जल्दी से जाइए, एप्लीकेशंस को डाउनलोड करिए, जो कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा। डाउनलोड करके लॉगिन करके स्टोर सेक्शन में जाइए और सड़सठवीं बीपीएससी या फिर अपने मर्जी से जो भी कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं कर सकते हैं। तो फिलहाल हम आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.